ऑफ नहीं, ऑन होनी चाहिए थी। यहीं पे I screwed up. Push to off switch है, पुश टू ऑन स्विच नहीं है। ये हमें फ्यूज़ बॉक्स में से हमें जो पंद्रह एम्पेयर का फ्यूज़ है उसको निकाल के रखना है।
ये है वो पुश टू ऑन स्विच, इसको हम लगाएंगे वहाँ पे। ज़्यादा बड़ा उसमें कुछ कनेक्शन नहीं है, सिर्फ मुझे उस स्विच को हटा के इस वाले स्विच को लगाना है।
This is Honda Shine और इसी पे आज का हमारा वीडियो होगा। ये है इसका स्टैंड जिसके ऊपर हम एक स्विच लगाएंगे जो kill switch या फिर एक कट off switch हो सकता है। जब स्टैंड ऑन रहेगा तो गाड़ी चलेगी नहीं। ये आज का हमारा वीडियो है। ये आप देख सकते हैं, ये इसका की सिस्टम है, की लॉक सिस्टम, और यहीं पे पीछे इसमें वायरिंग दिखाई जा रही है। तो मेरा नाम है ओम, आप देख रहे हैं fixit, स्टे ट्यून्ड। इसी स्टैंड को पहले हम साफ़ कर लेंगे क्योंकि इसी पे हम वो स्विच लगाएंगे जो कि एक कट off switch की तरह काम करेगा। जब तक स्टैंड ऑन पोजीशन में रहेगा, मतलब लगा हुआ रहेगा, तब तक बाइक स्टार्ट नहीं होगी। और यही हमारा वीडियो है। इसके लिए हम इसको साफ़ कर देते हैं अच्छे से, तो कि हम इस पर एक स्विच अपना अच्छे से फिक्स कर पाएँ। वो स्विच होता है पुश टू ऑन। इसके लिए हम वायर कनेक्शंस दे देंगे। इसके लिए हैवी ड्यूटी वायर हमें यूज़ करनी है because आप समझते हैं इसमें पूरा इग्निशन जाने वाला है। तो इसको मैंने फुली सिक्योर कर लिया है इस तरह, और डबल टेप और जो सुपर ग्लू होता है उसकी हेल्प से इसको मैं अच्छे से सिक्योर कर लूँगा ताकि ये चलते हुए निकले भी नहीं और ये अच्छे से लगा रहे। ये आप देख रहे हैं, मैं कंफर्म कर रहा हूँ उसकी पोजीशन को ताकि ये स्विच दबा रहे और गाड़ी चलती रहे जब स्टैंड को हम हटा दें, और जैसे ही स्टैंड को हम लगाएं तो गाड़ी बंद हो जाए। ये आप देख रहे हैं कि ये हैवी ड्यूटी वायर्स भी इस पर मैंने लगा के इंजन के नीचे से जहाँ पे जहाँ पे कोई टच भी ना हो, अच्छे से पीछे से इसको हम निकाल के हम लाए हैं। और ये है वो लॉक सिस्टम की वायर्स, आपको चार वायर दिखाई दे रही हैं। इसमें हमें ब्लैक और रेड वायर में से कोई भी एक वायर को कट करना है और उस स्विच में कनेक्ट कर देना है। बट उस सबसे पहले हमें फ्यूज़ बॉक्स में से हमें जो पंद्रह एम्पेयर का फ्यूज़ है उसको निकाल के रखना है ताकि कोई भी हम इसमें शॉर्ट सर्किट ना करें। ये मैंने वायर कनेक्ट कर कट करके इसमें मैं वायर जो अपना स्विच वायर है वो कनेक्ट करने जा रहा हूँ।
ये हम लॉक वायर में इसको अटैच कर रहे हैं। मैं फुली सिक्योर कर रहा हूँ ताकि कोई स्पार्किंग भी ना हो इन फ्यूचर। और हीट सिंक स्लीव से हम इसको कवर भी कर देंगे, जो कि अभी आप इसमें देखेंगे। और ये कनेक्शंस फुली सिक्योर हो गए हैं। हीट सिंक स्लीव को मैं इस पर लगा चुका हूँ। और ये अब आप देख रहे हैं स्टैंड लगा हुआ है, तो बाइक ऑफ नहीं ऑन होनी चाहिए थी। यहीं पे I screwed up, push to off switch है, पुश टू ऑन स्विच नहीं है। इसके लिए हमें ये स्विच निकालना पड़ेगा। जैसा आप देख रहे हैं कि स्टैंड अभी बंद किया तो ये ऑन हो जा रही है, जो कि नहीं होना चाहिए था। स्टैंड लगे हुए पोजीशन पे ये चलना नहीं चाहिए था। खैर ये है वो पुश टू ऑन स्विच, इसको हम लगाएंगे वहाँ पे। ज़्यादा बड़ा उसमें कुछ कनेक्शन नहीं है, सिर्फ मुझे उस स्विच को हटा के इस वाले स्विच को लगाना है। वो मुझे पहले ही चेक कर लेना चाहिए था, बट अगेन कोई बात नहीं, इस स्विच को मैं सिक्योर कर लूँगा उसी तरह से। और ये जैसा आप देखते हैं मैंने सिक्योर करके लगा दिया है। अब आप देखेंगे कि मैंने इसको ऑन किया, अब क्योंकि स्टैंड लगा हुआ है तो अभी कुछ ना इग्निशन लाइट आई ना कुछ। आप देख सकते हैं मैं सारे स्विच वगैरह भी चला रहा हूँ, बट जैसे ही मैं ये देखिए, बट जैसे ही मैंने बाइक पे चढ़ा और मैंने स्टैंड हटाया, और ये देखिए स्टार्ट हो गई, हॉर्न भी वर्क कर रहा है, इंडिकेटर्स भी वर्क कर रहे हैं, और ये लीजिए स्टार्ट हो गई।